ठंडा ठंडा टेस्टी यम्मी कस्टर्ड किसे नहीं पसंद होता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Ranjana, मेरे चैनल में स्वागत है आपका। आज मैं इसी कस्टर्ड की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसे मैंने बनाया है तीन फ्लेवर में। ये बहुत ही इजी है, बिना Custard Powder के भी आप इसे घर पे बनाइए, बच्चे खासकर बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो इस रेसिपी को आप ईज़िली कभी भी घर पे बनाइए, बहुत सिंपल है और आपको एक बार बनाने के बाद बार-बार आपसे डिमांड होगी। तो आइए, मैंने यहाँ पे बनाया है mango flavour, mix fruit flavour और चॉकलेट फ्लेवर। चलिए शुरू करते हैं इससे बनाना। तो एक लीटर दूध पहले आप चढ़ा लीजिए गैस पे। एक लीटर दूध मैंने यहाँ पे चढ़ा लिया है गैस पे। दूध में हम आने देंगे बॉयल। तो ये दूध में तेज़ आंच पे मैंने रख दिया है और इसमें हल्का हल्का बॉयल आना शुरू हो गया है। आप इसे चलाते रहें ताकि ऊपर, इसके ऊपर मलाई की परत ना आए। तो दूध जब तक कि बॉयल हो रहा है मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ पे एक मैंगो छील के रखा हुआ है, ये देखिए। तो इसे हमें कट करना है और इसकी प्यूरी बनानी है। सिंपल इसे हम कट करेंगे और थोड़े से पीसेस छोड़ देंगे गार, गार्निश करने के लिए और थोड़े से पीसेस को हम इसे मिक्सर में ग्राइंड करके पल्प बना लेंगे। तो दूध यहाँ पे हल्का उबलने वाला है। तो ये देखिए, मैंने उसके पीसेस कर दिए हैं मैंगो के। इसे मैं पीस के इसकी प्यूरी बना लूँगी और इसे छोड़ दूँगी ऊपर से गार्निशिंग के लिए। तो इसे अब हम पीस लेते हैं। दूध उबलना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे आप गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिए और इसे चलाते रहिए ताकि ऊपर मलाई का परत ना आ जाए। यहाँ पे मैंने लिया हुआ है दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। ये दो चम्मच कॉर्नफ्लोर है, आप देख सकते हैं। इसी चम्मच से ये दो चम्मच कॉर्नफ्लोर पाउडर है, कॉर्न स्टार्च। आप इसके जगह पे simple vanilla flavour custard powder use कर सकते हैं। इसमें डाला है मैंने ठंडा दूध, जैसा कि हम कस्टर्ड बनाते हैं तो ठंडा दूध डाल के उसे घोल लिया है मैंने। इधर दूध में हम डालेंगे यहीं पे चीनी। तो चीनी आप अपने अकॉर्डिंग डालिए। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच चीनी लिया हुआ है, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि हम बनाने वाले हैं, इसमें फ्रूट फ्लेवर डालने वाले हैं तो ऑलरेडी फ्रूट्स भी मीठा होता है, तो चीनी थोड़ा कम ही डालें। चीनी डालने के बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया है घोला हुआ कॉर्नफ्लोर। तो इसे धीरे धीरे करके मिलाएं और इसे लगातार चलाते रहें, बिल्कुल छोड़े ना, नहीं तो इसमें लम्स आ जाएंगे। तो इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे लगातार चलाते रहें। तो आप खुद ही देख लेंगे कि ये गाढ़ा हो जाएगा और इसका टेक्सचर क्रीमी हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप, ये गाढ़ा हो गया है बहुत ही जल्दी। जैसे ही ये आप कॉर्नफ्लोर डालेंगे ये बहुत ही जल्दी क्रीमी हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद करती हूँ और इसे उतार देती हूँ अलग गैस से।
इसे अब मैं यहाँ पे तीन पार्ट में करूँगी। तो इधर दो अलग से पॉट ले लिया है मैंने और इसमें सेम क्वांटिटी में मैंने निकाल लिया है। तो ये देखिए यहाँ तीन पार्ट में मैंने कर लिया है कस्टर्ड को। तो ये दोनों जो हमने निकाला है बाउल में, इसे इसी तरह ठंडा होने देंगे और ये जो पॉट है जिसमें हमने बनाया है, इसे इसमें छोड़ेंगे क्योंकि हमें इसे फिर से चढ़ाना है और पकाना है। ये देखिए इस, इन दोनों को आप छोड़ दीजिए ताकि थोड़ा सा इसका टेम्परेचर डाउन हो जाए, फिर हम इसमें बनाएँगे फूड फ्रूट्स। तो इससे छोड़ देती हूँ और बाकी का जो थर्ड पार्ट है इसे मैंने गैस पे चढ़ा लिया है। यहाँ पे मैं इसमें डालूँगी कोको पाउडर। तो एक चम्मच कोको पाउडर है, इसको हल्का गर्म दूध में आप पहले घोल लीजिए। तो ये कोको पाउडर है, इसे थोड़ा सा दो से तीन चम्मच गर्म दूध में आप घोल लीजिए। डायरेक्ट कभी ना मिलाएं, इसे घोल के ही मिलाएं ताकि अच्छे से ये मिक्स हो जाए। तो जब इसे अच्छे से आप घोल लेंगे, तो ये मैंने घोल लिया है। अब इसे मैं मिला दे रही हूँ कस्टर्ड में और फिर इसे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक आपको अभी इसे पकाना है। कोको पाउडर पकने के बाद ही अच्छा टेक्सचर आएगा। इधर आप जिस जो दो बर्तन में निकाला हुआ है उसे भी आप हिलाते रहें, नहीं तो ऊपर से मलाई का परत आ जाएगा। तो इसे ठंडा करने छोड़ दें। और ये देखिए ये पकने लगा है। यहीं पे मैं इसमें मिलाऊंगी एक चॉकलेट। तो यहाँ पे मैंने डेयरी मिल्क लिया है, आप कोई भी चॉकलेट मिला सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और फ्लेवर भी। तो एक डेयरी मिल्क को मैंने तोड़ के इसमें डाल दिया है और इसके साथ इसे हम पकने देंगे लगभग एक से डेढ़ मिनट तक। आप इसे चलाते रहिए बिल्कुल अच्छे से ताकि बिल्कुल कहीं से गांठें ना पड़े और इसे पकने दीजिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो इस देखिए कितना स्मूदी हो गया है और ये चॉकलेट अच्छे से पकने लगा है। तो ये हमारा तीसरा फ्लेवर है, चॉकलेट फ्लेवर, जो बनके रेडी हो गया है। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए आपको। इसे ज़्यादा गाढ़ा ना करें क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और थोड़ा थिक होता है। तो मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे भी हम हटा लेंगे गैस से। तो यहाँ आप देखिए ये तीनों अलग अलग पार्ट में कस्टर्ड तैयार है। पहले पार्ट में मैंने मिला दिया है मैंगो प्यूरी, जो आपको मैंने दिखाया था उसका पीसा हुआ प्यूरी। तो इसे मिला लीजिए फर्स्ट पार्ट में। तो यहाँ पे आपको बीटर की ज़रूरत पड़ेगी या विस्क की, तो विस्क की हेल्प से भी आप इसे अच्छे से फेंट सकते हैं। तो ये मैंने विस्क से अच्छे से फेंट लिया है ताकि ये बिल्कुल एक जैसा स्मूथ हो जाए। थोड़ा सा आपको फेंटना होगा यहाँ पे। सेकेंड पार्ट में मैंने यहाँ पे मिलाया है मिक्स फ्रूट जैम, जो अक्सर बच्चों को बहुत पसंद होता है और हमारे फ्रिज में होता है। तो एक चम्मच मिक्स फ्रूट जैम है, इसे आप मिला लीजिए और इसे भी आप विस्क से बहुत ही अच्छे से फेंट लीजिए।
तो आप यहाँ पे देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, वाइट से पिंक हो गया है और ये इस तरह से आपका कस्टर्ड रेडी हो जाएगा। ये जो छोटे-छोटे पार्टिकल हैं जेम्स के, इसे आप ऐसे ही छोड़ दें, ये बहुत अच्छा दिखता है, इसका टेक्सचर बहुत अच्छा दिखता है और मुंह में जब आता है तो काफ़ी टेस्टी लगता है। तो इस तरह से ये हमारा दूसरा कस्टर्ड फ्लेवर रेडी है। तो ये तीनों फ्लेवर के कस्टर्ड आप देख सकते हैं बिल्कुल रेडी है। और अब हम इसे ग्लास में सर्व करने वाला ग्लास में निकालेंगे, जो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने छोटे-छोटे ग्लासेस ले लिए हैं, इसमें आपको लेना है। और ये मैंगो वाला कस्टर्ड, इसके ऊपर थोड़े से मैंने डाल दिए हैं मैंगो के पीसेस। ये सेकेंड पार्ट जो मैंने मिक्स फ्रूट जैम से बनाया है, इसके ऊपर मैंने डाल दिया थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी सिरप और ये छोटा टुकड़ा जैम का। और ये थर्ड पार्ट जो मैंने बनाया है चॉकलेट से, तो ये देखिए इसे भी ग्लास में डाल दिया, थोड़ा सा कोको पाउडर ऊपर से स्प्रिंकल कर ले। और ये है चॉकलेट सिरप, चॉकलेट सिरप थोड़ा सा मैं और डाल देती हूँ, बच्चों को बहुत पसंद है। तो ये तीनों ग्लास बिल्कुल रेडी है, कस्टर्ड बिल्कुल टेस्टी फ्लेवरफुल। ये तीनों फ्लेवर बहुत ही पसंद आएगा बच्चों को भी और बड़ों को भी। तो इन तीनों ग्लास को अभी आपको रखना है फ्रिज में, जब तक ये बहुत ही अच्छे से ठंडा ना हो जाए। ये चॉकलेट काफ़ी टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये वाला रेसिपी आप ट्राई करिए, ठंडा हो जाए फ्रिज में फिर इसे आप सर्व करिए। तो ये ठंडा हो चुका है, सर्व होने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलती हूँ मैं आपके साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक खाते रहें, खिलाते रहें और स्वस्थ रहें।